Integration a x square x और डी एक्स, ये क्वेश्चन दिया हुआ है और इसका हमने इंटीग्रेशन फाइंड करना है। ये क्योंकि सिंपल फॉर्म में नहीं है, ये देखें जो क्वेश्चन सिंपल फॉर्म में नहीं होता ना उसमें हम सब्सटीट्यूशन मेथड लगाते हैं और उसके बाद उसका सब्सटीट्यूशन करने के बाद फिर हम उसका इंटीग्रेशन आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो एक्स ए की पावर एक्स स्क्वायर है तो पावर वाला एक्स स्क्वायर हमने लेट किया है कि ये टी के इक्वल है, मतलब इस एक्स स्क्वायर की जगह पे हमने टी सब्सटीट्यूट किया है, इसे कहते हैं सब्सटीट्यूशन मेथड। तो टी एक्स स्क्वायर की जगह पे टी सब्सटीट्यूट किया, अगर हम इसका डेरिवेटिव दोनों का लें डी टी और डी एक्स, इस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव, इसका मतलब है कि हम टू को शुरू में ले आते हैं, जो भी पावर होती है उसे हम शुरू में ले आते हैं और उसमें से एक काम करते हैं, तो टू एक्स आया, टू एक्स डी एक्स। अब हमें चाहिए क्या, एक्स और डी एक्स, ये देखें यहाँ पे इसकी जगह पे हमने कुछ सब्सटीट्यूट कर, तो टू को इधर ले आएंगे, इधर टू मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा, one over two d t x और डी एक्स। तो ए एक्स स्क्वायर की जगह पे अब हम सब सब्सटीट्यूट करते हैं एक्स स्क्वायर की जगह पे टी और एक्स और डी एक्स की जगह पे one over two d t. One over two क्योंकि कांस्टेंट है तो जो कांस्टेंट होता है इंटीग्रेशन में हम उसे शुरू में ले आते हैं, one over two integration a t d t. ये फार्मूला बन रहा है क्योंकि ये नीचे कांस्टेंट है और ऊपर वेरिएबल है, तो इसका मतलब है कि ये एक फार्मूले के मुताबिक इसके इक्वल होता है। अगर ये देखें ए एक्स डी एक्स की फॉर्म में हो तो ये इक्वल होता है a x over natural log, वही कांस्टेंट, मतलब कांस्टेंट की power x over natural log constant, तो कांस्टेंट भी यहाँ पे ए यूज़ हुआ हुआ है। तो one over two, one over two तो ये वाला एज it is रहेगा यहाँ पे, वन ओवर टू ए की power t over natural log a plus c. तो ए की पावर टी, टी हम किसके इक्वल किया था substitute, t is equal to x square, मतलब जहाँ पे टी है वहाँ पे एक्स को दोबारा सब्सटीट्यूट कर देंगे, क्योंकि जिस फॉर्म में क्वेश्चन दिया होता है आंसर भी उसी फॉर्म में लेना होता है। तो a x square over natural log a plus c, question solve हो गया। Thank you.